बहुत पुरानी बात है एक बहुत सुन्दर नगरी के सामने दो भीक्षू अपने गुरुजी के साथ भीक्षा मांते हुए गुजर रहे थे तब ही गुरुजी की नजर उस सुन्दर नगरी पर पड़ी हुए वाह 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 अती सुन्दर इस नगरी को देखके तो आखे त्रप्त हो गई बहुत सुन्दर नगरी है हाँ गुरुजी बिल्कुल सही कहा बहुत सुन्दर नगरी है बस यहां भीक्षा भी सुन्दर मिल जाए तो आनन्द ही आनन्द है बिल्कुल सही फर्माया प्रेमपाल अब बस इस नगरी में जोली भर मिठाईयां और पकवान मिल जाए फिर तो आनन्द ही आनन्द है अच्छा अच्छा ठीक है चलो अब ध्यान से सुनो कुछ भिक्षा में मिले तो भगवान को भोग लगे बच्चा प्रेम पाल तुम नगरी में पूर्व दिशा की ओर जाओगे और बच्चा वीर पाल तुम नगरी में पश्चिम दिशा की ओर जाओ और जो भिक्षा में मिले सहद स्वीकार कर सूरज ठलने से पहले यहीं मिलना चलो चलो अब भिक्षा के लिए प्रस्थान करो जी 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 जुरुजी महराज अरे वाँ चलो कोई तो दिखा ऐसा करता हो एक बार राशन का दाम पोचता हो अगर सस्ता हुआ तो थोड़ा ले चलूँगा अपने साथ गुरुजी महराज बड़े प्रसन्न होंगे क्यों बनिये आटे का क्या भाव है अरे अरे बाबा जी प्रणाम बाबा जी टके सेर बाबा जी और चावल वो भी टके सेर और चीनी चीनी क्या भाव दी टके सेर सब टके सेर ये सब सच है क्या एक बार दूसरी दुकान में पूच कर देखता हूँ उधर का क्या हाल है अरे बेटी टमाटर कैसे दिये टके सेर बाबा जी और गोबी टके सेर बाबा जी ये भी टके सेर और ये वाली साधु महराज ये भी टके सेर दिया अरे बाबा आनन्द ही आनन्द सब टके सेर ओ भाई हलवाई मिठाई किस भाव देते हो कौन हो किस देश से आये हो टके सेर की नगरी में क्या सोचके आये हो कविता तो हम कहां कम है ये लीजिए हम कहां से आएंगे भाई अपना ना कोई घर ना कोई ठिकाना जिधर शरण मिली उधर रात कटे यही हम साधुओं का ठिकाना अब जरा अपने स्वादिष्ट मिठाई का मोल तो बताना टके सेर बाबा टके सेर जो चहो वो पाओ मुल्य रहेगा टके सेर ये क्या कहते हो हलवाई सब टके सेर सारी मिठाई टके सेर वा भई वा नाम क्या है इस टके सेर की नगरी का हलवाई बाबा अंधेर नगरी वाबा भई अंधेर नगरी चौपट राजा टके सेर भाजी टके सेर खाजा तो बाबा कुछ लेना हो तो बताईएगा क्या बधवाओं आपके लिए बच्चा मांग कर पांच पैसे लाया हूँ सब की मिठाई कर दो है वाबा वाबा क्या किस्मत पाई है आज तो भिक्षा में प्रभू ने प्रसंद कर दिया जै हो जै हो प्रभू जै हो बच्चा वीरपाल क्या भिक्षा लाए गठरी तो बहुत भारी मालूम होती है गुरुजी महराज पांच पैसे भिक्षा में मिले थे उसी से गठरी भर मिठाई लाया हूँ अरे बच्चा पांच पैसे में गठरी भर मिठाई ये कौन सी नगरी है अंधेर नगरी चौपट राजा टके सेर भाजी टके सेर खाजा अरे राम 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 बचाए लाखो पाए बच्चा ऐसी नगरी में तो एक शण बिताना भी हमारे लिए उचित नहीं जहां टके सेर भाजी और टके सेर खाजा भिक्ता है गुरुजी ऐसा तो संसार भर में कोई देश नहीं है जहां दो पैसे पास रहने से मजे से पेट भरता है मैं तो इस नगरी को छोड़ कर नहीं जाऊंगा देख बच्चा पीछे पच्चताएगा मैं तो इस नगरी में एक पल भी नहीं रहूंगा देख मेरी बात मान पीछे पच्चताएगा मैं तो जाता हूँ पर इतना कह देता हूं कि कभी संकट पड़े दो याद करना देख वीरपाल क्यों जिद करता है जब गुरुजी ने कहा चल तो चली यहां से यहां रुकना उचित नहीं अरे जा जा चिपको कही का चिपका रहे अपने गुरुजी से मैं तो इस नगरी में पेट भर खाओंगा तू भूखा विक्षा मांग मैं नहीं जाने वाला ना रोना नहीं चुप हो जाओ बताओ बताओ क्यों रो रहे हो महराज कल्लू बनिय की दीवार गिर पड़ी सो मेरी बकरी उसके नीचे दब के मर गई दुहाई है महराज न्याए हो बहुत बुरा हुआ हाँ तो फिर जाओ उस कल्लू बनिय को पकड़ कर लाओ क्यों बनिय ये कैसी दिवार बनवाई थी जो इसकी बकरी दब कर मर गई बताओ महराज मेरा कुछ दोश नहीं कारीगर नहीं ऐसी दिवार बनाई किर पड़ी इसमें मेरा कुछ दोश दाई ये तो बेकसूर है, छोड़ दो इसे, और कारिगर को पकड़ कर लाओ, हाँ, सारा किया धरा उसी का है क्यों कारिगर, इसकी बकरी क्यों मर गई? महराज मेरा कोई कसूर नहीं, चुने वाले न चुना ही ऐसा खराब बनाया कि दिवार गिर पड़ी अच्छा, तो ये बात है, खैर, उस चूने वाले को बिलाओ क्यों चूने वाले, तुमने कारिगर को खराब चुना क्यों दिया, बताओ, नहीं तो तुम्हारी खैर नहीं महराज मेरा कुछ दोश नहीं, भिष्टी ने चूने में पानी ज्यादा डाल दिया, इसलिए चूना कमजोर हो गया होगा अच्छा, अब समझ आई बात, उस भिष्टी को लाओ हमारे सामने क्यों भिष्टी, इतना पानी क्यों मिलाया तुमने, कि इसकी दिवार गिर पड़ी, और बकरी दपकर मर गई महराज गुलाम का कोई कुसूर नहीं, कसाई ने मशक ही इतनी बड़ी बना दी थी, कि उसमें पानी ज्यादा आ गया अच्छा, कसाई को लेकर आओ, और इस भिष्टी को निकालो यहाँ से क्यों कसाई, तुमने ऐसी मशक क्यों बनाई महराज गड़िये ने टकेसर में इतनी बड़ी भेड मुझे बेची, कि मशक बड़ी बन गई अच्छा तो चलो, इस कसाई को निकालो यहाँ से, और गड़िये को लाओ यहाँ पर क्यों गड़िये, ऐसी बड़ी भेड क्यों बेची तुमने महराज अधर से कोतवाल सहाब की सवारी आ रही थी, इस कारण मैंने चोटी बड़ी भेड का ख्याली नहीं किया, मेरा कुछ कुसूर नहीं अच्छा, इसको अब निकालो, और कोतवाल को पकड़ कर लाओ महराज मेरा कुसूर कैसे, मैं तो शेहर के इंतिजाम के लिए आया था, बहला अगर अपना काम नहीं करूंगा, तो अपना फर्स कैसे निभाओंगा ये तो बड़ा घजब हुआ, कहीं ऐसा ना हो कि ये बेवकूफ अपने चक्कर में पूरे नगर को भूग दे नहीं नहीं, तुमने इतनी धूम से सवारी क्यों निकाली? हाँ हाँ मंत्री जी, सही कह रहे हैं, तुमने इतनी धूम से सवारी क्यों निकाली, जिसका परिणाम ये हुआ कि बकरी मर गई, लेकर महराज, महराज हम अब कुछ नहीं सुनना चाहते ले जाओ इसे और फासी पर चढ़ा दो गुरुजी भी न, मुझे इस खुपसुरत नगरी से जाने को बोल ले थे मानता हो कि नगरी कुछ कारणों के लिए अच्छी नहीं लेकिन मुझ साधू का क्या, मुझे तो खाने को चाहिए और आराम करने को वा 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 लड्डू तो बहुत ही स्वादिष्ट है कुछी दिन हुए हैं अभी नगरी में, कहीं में मोटा तो नहीं हो गया तभी राजा के कुछ सिपाही वीरपाल को खेर लेते हैं यहीं मोटा सही है, चल जरा चल, मिठाई खाकर खोब मोटा हो रहा है आज मज़ा मिलेगा तुझे अरे, यह आफ़र कहां से आई, अरे भाई, मैंने तुम्हारा क्या भी गाड़ा है, जो मुझे पकड़ते हो आप तो बड़े मोटे हैं, इसलिए फासी लगेगी आपको, हाँ मोटा होने से फासी, अरे, अरे, यह कहां का न्याय है, अरे, साधूं से हसी नहीं की जाती बच्चा, जाओ-जाओ यहां से, मैंने भोजन कर लिया है, अब साधना का वक्त है, जाओ साधना तो हम करवाएंगे, जब सूली पर चढ़ जाओगे, तब पता चलेगा की फासी है या हसी, हैं, सीधी तरह चलते हो या घसीट कर ले जाएं बात क्या है, एक साधू आदमी को बिना किसी बात के फासी पर चढ़ाना चाहते हो बात ये है कि कल कोटवाल को फासी का हुक्म हुआ था, लेकिन जब फासी देने को उसे ले गए, तो फासी का फंदा बड़ा निकला, और हमारे कोटवाल साथ तो दुबले हैं फिर हम लोगों ने महराज से अर्ज किया, इस पर हुकुम हुआ कि एक मोटा आदमी पकड़ कर फासी दे दो, क्यूंकि बकरी मरने के अपराद में, किसी ना किसी को तो सजा मिलनी ज़रूरी है ना, नहीं तो सच्चा न्याएं हो नहीं पाएगा ए प्रभू, इस पापी पेट के चक्कर में मैंने गुरुजी की बात न मानी ए बापरे, मुझे बेकसूर को क्यों फासी दे रहे हो, अरे भाईयो कुछ तो धर्म का खयाल करो, अरे मुझे छोड़ दो, छोड़ दो मुझे मैंने गुरुजी का कहना क्यों नहीं माना, उसी का फल है, गुरुजी, गुरुजी का हो गुरुजी, मुझे अभी नहीं बरना गुरुजी अरे बच्चा वीरपाल, तेरी ये क्या दशा है? गुरुजी, दिवार के निच्छे मक्ति तब गई, जिसके लिए मुझे फासी दी जा रही है गुरुजी, बचाहिए मुझे गुरुजी अरे बच्चा, अरे अरे, मैंने तो तुझसे पहले ही कहा था, ऐसे नगर में रहना ठीक नहीं, लेकिन तूने मेरी बात नहीं मानी मैंने आपका कहा नहीं माना, उसी का फल मिल रहा है मुझे, बच्चाहिए गुरुजी, बच्चाहिए देख बच्चा, डर मत, सुनो सब, मुझे अपने शिश्ची को अंतिम उबदेश देना है, तुम लोग सरा किनारे हो जाओ, इसके बाद तुम जो कर रहे थे, वो कर लेना, अब हटो पीछे महराज हम पीछे हट जाते हैं, आप देशक उबदेश दे सकते हैं तब तो गुरुजी, हम अभी फांसी पर चढ़ेंगे अरे नहीं बच्चा, हमने इतना समझाया नहीं मानता, हम बूढ़े हुए, हमको चढ़ने दो फांसी पर, भला तुम्हारा पूरा जीवन शेश है, मजे से गुजारो नहीं गुरुजी, स्वर्ग जाने में बूढ़ा जवान क्या, आप सिद्धे हैं गुरुजी, आपको गती अवगती से क्या मतलब, मैं चढ़ूंगा फांसी पर भाई, ये क्या मामला है, अभी तक तो ये मोटा साधू रो रहा था, लेकिन अभी ये पहले फांसी पर चढ़ने के लिए लड़ रहा है, समझ में नहीं आता, महराज को इसकी खबर दे कर आता हूँ सैनिक तुरंद महराज के पास जाते हैं महराज, ये चेले से मिलने गुरू आया, कुछ कान में बुला, तभी से गुरू चेले में फांसी पर चढ़ने के लिए लड़ाई चल रही है गुरू कहता है, मैं चढ़ूंगा, चेला कहता है, मैं चढ़ूंगा ये क्या माजरा है, पता लगाना पड़ेगा चलो गुरू जी महराज, के पास ले चलो हमें, हम उनसे पूछेंगे की आखर माजरा क्या है बताईये गुरू जी महराज, आप फांसी पर क्यों चढ़ना चाहते हैं महराज, इस समय ऐसी शुब घड़ी है, कि जो भी पहले फांसी पर चढ़ेगा, उसे स्वर्ग की प्राप्ती होगी तब तो हम ही फांसी पर चढ़ेंगे नहीं, हम, हमको फांसी की सजा मिली थी ना, हम ही चढ़ेंगे हम, हमको हुक्म है, हाँ, भाईयो, जल्दी करो, हमको फांसी दो, हाँ नहीं, नहीं, हम लटकेंगे, हमारे कारण ही तो दिवार गिरी थी ना चुप रहो सब लोग, महराज के होते हुए, कौन स्वर्ग जा सकता है हमको फांसी पर चढ़ाओ, जल्दी, जल्दी करो